हेलो आप लोगोगा फिर से स्वागत है आपके अपने म्रांड मैं आज मैं आपको कोई भी बात स्टार्ट करने से पहले एक चोदा सा इंसेरेंट बताता हूं इसके दो तेन दिन से मेरे कुछ नेबर्स ने मुझे कहा है कि मनीश वाई आप अपनी किसी भी वेडियो या रील पर किसी भी तरीके का फिल्टर एफेक्ट्स नहीं लगाते हो मेरी वाईप को लगता है कि मुझे किसी भी तरीके के फिल्टर एफेक्ट्स के जरूरत नहीं है बड़ अगर आपको लगता है तो आप मुझे जरूर सजेस्ट करिएगा इसके लावर मैं आपको बताता हूं क जो e-commerce industry होती है, वो GST से direct relate करती है, कैसे करती है, GST का मतलब होता है goods and services text, इसका मतलब goods में आते हैं items and products, जो कि hardware चीजे होती हैं, जिने हम चूँ सकते हैं, services का मतलब होता है किसी भी चीज की service देना, like AC repair करना, mechanics, etc, तो goods and services का ही exchange होता है e-commerce industry में, between one or more than one parties, but with the help of electronic tools and techniques, इसमें हम electronic tools and techniques का use करते हैं, जिसमें सबसे intelligent agents होते हैं, languages, multimedia and network, आज का time बे 50% of internet users are online buyers, thank you very much, mangod से जोड़े रहे हैं